दोस्तों आज हम इस वीडियो में आपके साथ डिसकस करेंगे ग्राइंडिंग वील स्पेसिफिकेशन के बारे में अगर हम बात करें ग्राइंडिंग एक ऐसी प्रोसेस है जिसमें हम रिवॉल्विंग वील के अब्रैसिव एक्षन के दुआरा वर्क पीस सर्फेस के उपर से मैटीरियल को रिमूव करते हैं ताकि वर्क पीस को रिकुआइड सेप और साइज परदान किया जासके तो इस एक्षन को करने के लिए जो भी वील का इस्तेमाल किया जाता है उसे हम ग्राइंडिंग वील कहते हैं जैसा आप देख सकते हैं बेंच ग्राइंडिंग मशीन में ये ग्राइंडिंग वील लगा हुआ है ये पेडस्टरल ग्राइंडिंग मशीन में ये ग्राइंडिंग वील लगा हुआ है तो ये जो ग्राइंडिंग वील है इस पे जो नोटेशन होती है इसकी जो specification हो है वो किस प्रकार से होती है अगर हम बात करें अलग-अलग countries में अलग-अलग specification का इस्तेमाल किया जाता है इसलिए कि throughout country जो notations है जो specification है उसमें uniformity बनी रही इसलिए एक marking system of grinding wheel को बनाया गया Bureau of Indian Standard के दुआरा और जिसको manufacturer ने follow किया तो अब बात करते हैं कि जो grinding wheel पर जो notations होती है वो specification है वो किस प्रकार से होती है यह उसकी sequence है sequence of Indian Standard System of Marking grinding wheels IS code 551 1989 के अनुसार तो यह sequence रहता है सबसे पहले prefix होता है जो optional होता है क्योंकि यह जो prefix है यह manufacturer के दुआरा इसको use किया जाता है जो कह सकते हैं एक manufacturer symbol होता है एक प्रकार से exact kind of abrasive यह हमें बताता है यह कह सकते हैं कि यह manufacturer का अपना trade brand होता है उसके बाद abrasive type होता है अगर हम बात करें जो abrasive type है वो mainly दो alphabet यहां पर use किया जाते हैं यह तो A का use होगा या फिर C का use होगा अगर A का use किया गया है तो A होता है aluminium oxide के लिए अगर C का यहाँ पर यूज किया जाता है तो वो होता है सिलिकोन कारबाइड के लिए आप यहाँ पर देख सकते हैं C for सिलिकोन कारबाइड उसके बाद जो थर्ड हमारे पास यहाँ पर जो नंबर है वो है ग्रेन साइज यहाँ पर लिखा हुआ है 36 अब जो ग्रेन साइज है इसमें अलग-अलग केटेगरीज होती है इसे हम ग्रीट नंबर भी कहते हैं अब जो ग्रेन साइज है इसकी जो चोईस है वो मेलनी डिपेंड करती है कि हमें कैसी क्वालिटी फिनिस चाहिए कितना मैटीरियल हमें रिमूव करना है यह फिर जिस material को हमें grind कर रहे हैं उसकी physical properties क्या है उस पर यह depend करता है तो जैसे अगर यहाँ पर 36 लिखा है तो इसका मतलब है कि इसका जो abrasive grain size है वो अगर आप देखें 36 यहाँ पर है तो वो medium है course के case में क्या number हो सकता था 4, 5, 6, 7, 10, 24 तो यह number हो सकते थे medium के case में 30, 36, 40, 46, 54, 60 अगर fine grain size है तो 70, 80, 90, 100, 120, 150, 180 अगर very fine है तो उस case में यह number यहाँ पर mention हो सकते थे यहाँ पर जो coarse grit होता है वो ज़्यादा material को remove करता है fast rate पर और mainly कह सकते हैं जब हमें soft यह ductile material को grind करना है तो उस case में coarse grit का use किया जाता है लेकिन जब हमें fine finish provide करनी है तो finer grit का इस्तेमाल किया जाता है hard यह brittle material को बढ़िया तरीके से जो grind है वो finer grit wheel के दुआरा किया जाता है और जो पहले तीन है जो coarse, medium और fine है इसका हम grinding work में use करते हैं जो very fine है इसको honing work में use किया जाता है next है grade जो grade की अगर हम बात करें grade भी तीन category होती है soft, medium और hard अब जो grade है यह हमें बताता है कि जो wheel में जो bond है उसकी strength कितनी है और mainly जो grade की जो selection है वो depend करती है nature of work पे, composition पे, size या hardness कितनी है उस पे depend करती है जैसे अगर soft wheel है वो hard material के लिए smallest size का अगर wheel है वो उसमें हम hard wheel use करते हैं तो hard material के लिए soft wheel होता है जहां vibration ज़्यादा है वहाँ पर hard wheel का use किया जाता है और क्योंकि जो soft wheel है उसका abrasive grain बड़ी असानी से break हो सकता है लेकिन जो hard wheel होता है वो ज़्यादा लंबे समय तक retain रहता है तो इसको alphabet से दिखाया जाता है अगर यहाँ पर A से लेके H तक alphabet है तो हमारा soft wheel है अगर I से लेके P तक alphabet है तो medium है अगर Q से लेके Z तक alphabet है तो वो hard wheel होगा उसके बाद next जो sequence में आता है वो आता है structure अब structure में यहाँ पर number लिखा होता है तो structure दो तरह की हो जकती है क्योंकि जो structure को number से indicate करते है यह हमें बताती है कि जो abrasive grain जिससे grinding wheel बना होता है उन abrasive grains के बीच का space कितना है density of wheel की यह बात करता है तो दो तरीके होते हैं या तो यह dense होगा या फिर open होगा अगर यहाँ पर alphabet 1 से लेकर 8 तक लिखे हैं तो वो dense है अगर 9 से लेकर 16 या उससे ज़्यादा है तो उस case में open है तो यह हमारी open structure है इसके बाद बात करें जो structure होती है उसकी selection depend करती है वर्क पीस के material पे उसकी hardness कितनी है grinding operation किस type का हम use करते है जो surface पे निस हमें work surface पे चाहिए वो किस परकार की है अब next की अगर हम बात करें जो दो wheel है अगर suppose example के तोर पे हम बात करें जिनका great number सेम है grade सेम है same ही material पे हम use करते है तो उस case में हमारे पास दो ही structure होंगी open structure यह dense structure जो open structure है वो ज़्यादा freely और बड़िया fast तरीके से cut करती है उसकी life भी ज़्यादा होती है dense structure के मुकाबले next है nature of bond अब जो nature of bond के अगर हम बात करें जैसा हमने बात किया कि जो grinding wheel है वो abrasive particles या abrasive grains से मिलकर बना होता है तो उन abrasive particles को abrasive grains को आपस में जोड़के रखने का जो कारिया है वो bond करता है एक परकार से उन सभी aggressive grains को आपस में formally एक साथ जोड़ने का जो कारिया है bind करने का कारिया है वो bond करता है अब bond है वो अलग-अलग होता है अब जैसे यहाँ पर capital V کا इस्तेमाल किया गया है तो ये विट्रिफाइड है अगर S होता तो सिलिकेट होता R होता तो रबड होता तो इस प्रकार से ये अलग-अलग notations है आफशक्ता के अनुसार जो भी यहां लिखा होगा वो हमारा bond हो सकता है अब उसके बाद जो next आता है वो आता है suffix अब suffix भी क्या है ये भी optional है optional इसलिए है क्योंकि इसका भी जो इस्तेमाल है वो manufacturer के दुआरा किया जाता है और जो suffix है ये सारी notation के बिल्कुल end में ये लिखा होता है मतलब कि ये manufacturer का अपना symbolic representation होता है जो कोई उसका particular type of wheel है उसको ये indicate करता है तो एक प्रकार से जो prefix और suffix हैं ये दोनों optional होते हैं ये हो भी सकते हैं और नहीं भी हो सकते ये depend करता है कि manufacturer इसको use करता है कि नहीं करता है तो दोस्तो आज हमने इस वीडियो में आपके साथ है डिसकस किया grinding wheel specification के बारे में कि grinding wheel के उपर जो लिखा होता है उसका क्या क्या मतलब होता है अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा आप इसको like कर सकते हैं share कर सकते हैं अपने दोस्तों के साथ students के साथ और जल्दी हाजिर होते हैं एक नए वीडियो के साथ तब तक के लिए धन्यवाद आपका दिन सुब रहे कर सकते हैं